हाय दोस्तों, T for चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन से गूगल का सर्च बार अगर आपका डिलीट हो जाता है तो इसको आप वापस कैसे ला सकते हैं। तो अभी जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे मोबाइल में गूगल का सर्च बार अभी लगा हुआ है। इसको क्या रहता है कि गलती से आपसे क्या होता है, इस तरीके से आप करते हैं और इस तरीके से रिमूव में क्लिक हो जाता है और ये डिलीट हो जाता है। तो अब आपका स्क्रीन जो है वो खाली खाली लगने लगता है, या फिर आप बच्चे को मोबाइल कार्टून वगैरह देखने को देते हैं तो भी वो डिलीट कर देते हैं। तो इसको वापस कैसे लाना है, तो दोस्तों इसको वापस लाने के लिए आपको क्या करना है, जहाँ पे इसको आप लगाना चाहते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जहाँ पे आपका स्क्रीन खाली है यहाँ पे ऊपर में टॉप में हम लगाएंगे, तो यहाँ पे हल्का आपको टच करके रखिएगा स्क्रीन के ऊपर। जैसे आपने टच करके रखा ना, उसके बाद आपको आना है नीचे जहाँ पे लिखा हुआ विगेट्स का ऑप्शन नीचे, इसमें आप क्लिक करेंगे दोस्तों। जैसे आपने विगेट्स वाले ऑप्शन में क्लिक किया, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आना है नीचे, और नीचे आने के बाद यहाँ पे ऑप्शन देखते जाइएगा कि यहाँ पे देखिए ऐप विथ मल्टीपल विगेट्स का ऑप्शन है। ओके, इसके जस्ट सामने आपको ऑल का ऑप्शन जो मिल रहा है ना, इसमें आप क्लिक करेंगे। जैसे आपने ऑल वाले ऑप्शन में क्लिक किया, अब यहाँ पे आपको इस तरीके से इंटरफेस आता है। उसके बाद आपको आना है नीचे जहाँ पे लिखा हुआ है कि एंड्रॉयड विगेट्स, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको फिर से जाना है दोस्तों, आपको देखते जाइएगा कि यहाँ पे जो है कि गूगल का सर्च बार कहाँ पे आपको दिख रहा है। ओके, तो यहाँ पे ध्यान देते जाना है। ओके, तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये गूगल है और गूगल का सर्च बार यहाँ पे है। ओके, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे दोस्तों। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे देखिए गूगल का सर्च बार लग गया है, लेकिन अभी आपको राइट टिक का जो ऑप्शन है इसमें जब आप क्लिक करेंगे तभी लगेगा। तो चलिए हम राइट टिक में क्लिक करेंगे और ये गूगल का सर्च बार हमारा लग गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप गूगल का सर्च बार लगा सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।